तो गाइस देखिए, आज का जो zinc का ओपनिंग हुआ है, हम्म, लगभग ये नौ बजे का कैंडल है, उनतीस जनवरी का। तो ये कैंडल अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो लगातार तीन ग्रीन के फॉलिंग वॉल्यूम यहाँ पे बने हुए हैं और नीचे स्ट्रेंथ जो है रेड लाइन के नीचे है, यानी डाउन है, ठीक है। और अगर आप इसको छोटे टाइम फ्रेम में देखेंगे, यानी 10 बजे के आसपास की जो ग्रीन कैंडल बनी है, इसको हम छोटे टाइम फ्रेम में 30 मिनट का पेयर होता है 5 मिनट, इसमें अगर हम देखते हैं तो हमें क्या दिखता है, इसका हम थोड़ा सा ऑब्जर्वेशन कर लेंगे। अब ये देखो, ये 10 बजे के आसपास का टाइम है, इसमें कैंडल में चल रहा है। अभी आपको कैंडल ठीक से दिखने होंगी क्योंकि zinc एक कमोडिटी है जो लेस ट्रेडेड कमोडिटी में आती है, ठीक है। तभी ये जो हाई है दो सौ अट्ठाईस पॉइंट बीस, two two eight point two zero, और पिछले यहीं इसी हाई पर अगर आप स्ट्रेंथ का मेजरमेंट करेंगे तो नीचे हिलेगा मिलेगा मैं आपको दिखेगा, पिछली जहाँ स्ट्रेंथ थी हाई पे पचास पॉइंट छियासठ थी, five zero point six six, और इसी पॉइंट पे जब ये आ रही है तो ये स्ट्रेंथ देखिए sixty five point one eight पे आ गई है। मतलब प्राइस ने लोअर हाई बनाया है और इंडिकेटर ने हायर हाई बनाया है। इसे हम आर एस आई के भाषा में हिडन डाइवर्जन कहते हैं। अभी हम जब यहाँ पे एंट्री लेंगे रेड लाइन कटने के बाद तो two two eight point zero five पे हमारा एंट्री बनेगा और हमारा स्टॉप लॉस ये बिल्कुल हाई के ऊपर रहेगा two two eight point two zero, यानी पंद्रह से बीस पैसे का हमारा एस एल है। और इस एस एल को अब हम देखेंगे कि हमें प्रॉफिट कितना देता है। ये ट्रेड जब हम ऐसा कैच करते हैं तो ये ट्रेड प्रॉफिट कितना देता है। तो यहाँ से लगभग प्राइस इसका two two seven point one zero यानी दो सौ सत्ताईस पॉइंट दस पे आके रुका है। लगभग अस्सी नब्बे पैसे तो इसमें प्रॉफिट डेफिनेटली हो चुका है। तो अगर आपको ऐसे ट्रेड का एनालिसिस करना चाहिए, करना आना है तो आपको Chart Reading पे ध्यान देना है। तो जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ और ऐसे ही आपको अपडेट लाइव में मिलते रहेंगे।